देश का खुदरा व्यापार, चाहे वो व्यापारी पाँच लाख का टर्नओवर करता हो साल में या पाँच करोड़ करता हो, उसके लिए एक डिफरेंट पॉलिसी होनी चाहिए। मार्केट्स की सजावट कैसे होगी, मार्केट में यूरिनल कैसे होंगे।
जो छोटा व्यापारी है या बड़ा व्यापारी है, वो दोनों ही जीएसटी से बहुत ही परेशान है। सत्रह अठारह अठारह उन्नीस सबको नोटिसें आ रही हैं। चाहे छोटा व्यापारी हो चाहे बड़ा व्यापारी हो, उसका चाहे टर्नओवर छोटा ही क्यों ना हो, लेकिन उसको जीएसटी के सामने बहुत ही दिक्कतों का सामना करना पड़ता है।
तो मेरा ये निवेदन रहेगा सरकार से कि पैन कार्ड की लिमिट को पाँच लाख से ऊपर करें और जो पीएमएलए के नाम पे पचास हज़ार से ऊपर आईडी मांगी जा रही है उसको हटाया जाए।
नमस्ते, मैं हूं अंकित और आज हम हैं कानपुर में। बजट आने वाला है, हालांकि मोदी सरकार का ये आखिरी बजट है इस का दूसरे कार्यकाल का। ऐसे में पूर्ण बजट ना होकर के ये एक वोट ऑन अकाउंट टाइप का बजट है, जिस ये एक टर्म इस्तेमाल की जा रही है इस समय, वोट ऑन अकाउंट बजट है। हालांकि इस बजट को लेकर भी कई तरीके की उम्मीदें हर तबके में है। कानपुर में चूंकि एक औद्योगिक शहर है, यहाँ पे काफ़ी संख्या में व्यापारी हैं, कारोबारी हैं, तो हम उन्हीं के बीच में हैं। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इस बजट को लेकर कारोबारी नज़रिए से उनकी क्या राय है और क्या उम्मीद करते हैं फाइनेंस मिनिस्टर साहिबा से कि किस तरह से उनकी जो ज़रूरतें हैं, जो मौजूदा स्थितियां हैं, उसको लेकर के वो कुछ इस वोट ऑन अकाउंट बजट में करेंगी। मेरे साथ हैं Pankaj Arora ji, confederation of all India traders के ये राष्ट्रीय सचिव हैं। साथ ही ज्वेलरी से लेकर कई और जो तरह के व्यापार हैं, ट्रेड हैं, उनसे उसमें अच्छी जानकारी रखते हैं। तो मैं सबसे पहले तो आपसे पंकज जी यही जानना चाहूँगा कि टैक्सेस को लेकर के, जो इंडस्ट्री पे टैक्स हैं, जो ट्रेडर्स पे जो टैक्सेस हैं, उसको लेकर के एक किस तरीके की आप बदलाव या कुछ राहत की उम्मीद कर रहे हैं या सुझाव आप देना चाहते हैं कि इस तरीके की चीज़ें हों व्यापारियों के लिए, ट्रेडर्स के लिए?
देखिए, पिछले एक महीने पहले भारत सरकार ने हमारे संगठन से सुझाव मांगे थे, रिकमेंडेशन मांगे थे। उसमें लगभग 10 से 15 सुझाव हम लोगों ने भेजे हैं, जिसमें कुछ मुख्य सुझाव हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगा। आज देश में हमने नेशनल रिटेल ट्रेड पॉलिसी की डिमांड करी है, क्योंकि अभी आप देखते हो कि हमारी मार्केट 2 अक्टूबर को बंद होती है और एक जो मॉल्स होते हैं वो खुलते हैं, यानी कॉरपोरेट स्टोर्स खुलते हैं और एक आम व्यापारी की दुकानें बंद रहती हैं। तो हमारी जो मेजर डिमांड है नेशनल रिटेल ट्रेड पॉलिसी हो, यानी देश का जो खुदरा व्यापारी है उसके साथ और कॉरपोरेट के बीच में जो भेदभाव है उसे ख़त्म करना चाहिए।
रिटेल ट्रेड को एक तरीके से ये कह सकते हैं कि जो ऑनलाइन मार्केट है एक तरीके से वो, और जो मॉल्स में जो शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में जो बड़े रिटेल चेन्स होती हैं वो, और जो व्यापारी, जो खुदरा व्यापारी है उनके साथ उनकी जो दुकान खोलने को लेकर बाकी ट्रेड के जो नियम है वो एक जैसे हों।
आ, नहीं, ये भी है।
ये आपका
इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं, आ, केवल ये नहीं है। सरकार जब नेशनल रिटेल ट्रेड पॉलिसी बनाएगी तो व्यापारी के हित को लेकर उसके बिजनेस को अपग्रेड कैसे किया जाए, उसको साधन क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, उसको लोन की फैसिलिटी कैसे प्रोवाइड हो रही है, यानी कॉरपोरेट के लिए बैंक जो है वो आ, साधन बिछा के बैठे हैं उनको रुपया देने के लिए, मतलब विदाउट कोलेटरल के। लेकिन अगर देश का रिटेल ट्रेडर है जो रीढ़ की हड्डी है देश का, उसको कुछ भी नहीं मिलता, वो अपने धक्के खा रहा है। तो यानी जब तक एक मंत्रालय के रूप में एक नेशनल रिटेल ट्रेड पॉलिसी नहीं होगी, देश का खुदरा व्यापार, चाहे वो व्यापारी पाँच लाख का टर्नओवर करता हो साल में या पाँच करोड़ करता हो, उसके लिए एक डिफरेंट पॉलिसी होनी चाहिए। मार्केट्स की सजावट कैसे होगी, मार्केट में यूरिनल कैसे होंगे, यानी बहुत कुछ इस रिटेल ट्रेड पॉलिसी अगर सरकार लागू करती है तो हम मानते हैं कि भारत के व्यापारी, जो खुदरा व्यापारी है, उनके अंदर बहुत बड़ा परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। जो कस्टमर्स मार्केट में आते हैं या नहीं आते हैं, जो जाम की समस्या है, ये रिटेल ट्रेड पॉलिसी आने से आर्थिक रूप से बाजार का माहौल सब कुछ एकदम चेंज हो जाएगा। ये हमारी बहुत प्रबल मांग है सरकार से। अगर ऐसा हो जाता है आने वाले सालों में या इसी साल में, तो ये व्यापारियों के लिए बहुत खुशी की बात होगी।
आ, हमारे साथ अशोक वाजपेयी जी भी हैं जो कि कानपुर महानगर सराफा एसोसिएशन के वरिष्ठ पदाधिकारी हैं। जिम्स एंड ज्वेलरी सेक्टर को लेकर अगर बात करें तो हमेशा से एक मांग रहती है कि जो गोल्ड और सिल्वर पे कस्टम ड्यूटी रहती है उसको कम किया जाए, लेकिन हालांकि सरकार कभी इसको ध्यान नहीं दिया है। तो अभी बजट को लेकर के आपको क्या लगता है कि किस तरीके की चीज़ें हो सकती हैं?
देखिए, जो आप कह रहे हैं कस्टम ड्यूटी कम हो जाए, तो आप कितनी भी कस्टम ड्यूटी कम कर लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, एक्चुअल में जहाँ बॉर्डर से आपका माल आ रहा है उसकी सिक्योरिटी इतनी टाइट होनी चाहिए कि बॉर्डर से माल अंदर आने ही न पावे और यहाँ पर बैंक का माल बिके। हम लोग सिर्फ इतना चाहते हैं कि जो भी माल बिके वो बैंक का ही बिके। क्यों यहाँ पर अगर इस तरह से स्मगलिंग का माल उतरता रहेगा तो हम लोगों के लिए समस्याएं खड़ी रहेंगी जो पक्के का काम कर रहे हैं।
जी। आ, इस सेक्टर को लेकर कुछ और इसी साल मतलब 2023 में कुछ हॉल मार्किंग को लेकर नियम आए कि हॉलमार्क ज्वेलरी ही बिकेगी, उसको लेकर के जो बड़े प्लेयर्स थे मार्केट के उन्होंने उनकी तरफ से कई तरीके की चीज़ें कही गई, तो जिस की छोटा जो व्यापारी है उसके हक में ये चीज़ नहीं है कि हॉल मार्किंग हर जितने सोने चांदी के प्रोडक्ट्स हैं उनकी की जाए, एक लिमिट तय की गई थी, उसको क्या आपको लगता है उसको बढ़ाने या घटाने की कोई ज़रूरत है?
नहीं, हमारे जो राष्ट्रीय पदाधिकारी हैं पंकज जी, वो हॉलमार्किंग में मेंबर भी हैं और समय समय पर उनको हम लोग बताते रहते हैं कि ये प्रॉब्लम हम लोगों के सामने आ रही है, तो वो जा कर के वहाँ डिस्कस भी करते हैं डायरेक्टर से और समस्याओं का हल भी निकालते हैं। लेकिन अगर जो बड़े प्लेयर हैं वो फिर बड़े काम करते हैं और जो छोटे प्लेयर हैं वो छोटे ही काम कर पाते हैं। इसमें दो ग्राम के अंदर पुर्जा जो है वो नॉन एच होता है, ये कानून तो वो पहले ही पास हो चुका है और दो ग्राम से ऊपर में एच लगना ज़रूरी है। अब इसमें कहाँ पर क्या बड़े प्लेयर क्या छेद कर देते हैं, क्या गेम खेल देते हैं, वो हम लोगों की समझ से बाहर है, क्योंकि पुर्जे में जब एच बड़े प्लेयर की निकाली जाती है तो एच निकलती कुछ है और पुर्जा होता कुछ है।
तो एक मोटे तौर पे अगर हम जानना चाहें कि जो जेम्स एंड ज्वेलरी सेक्टर है वो बजट को लेकर क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, तो इस पर आप कुछ कहेंगे?
देखिए, एक मेजर प्रॉब्लम है जो हमारे महामंत्री जी हैं कानपुर शहर के सराफे के, इन्होंने एक मेजर प्रॉब्लम बताई कि जो लेडीज़ होती हैं वो अपने पैसे जोड़ के ज्वेलरी खरीदने आती हैं और जो अपने हस्बैंड तक को ये बात नहीं बताती हैं कि वो क्या परचेस करने जा रही हैं। ऐसे में भारत सरकार के इतने सख्त नियम आ गए हैं जो अभी तक पैन कार्ड दो लाख रुपए से ऊपर पैन कार्ड कंपलसरी था, बट इधर पीएमएलए के नाम पे भी एक नोटिफिकेशन आया हुआ है जिसमें पचास हज़ार रुपये से ऊपर पे कोई आईडी मांगी जा रही है। तो पहली सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है किसी भी महिला से अगर आप आ, कोई भी आईडी मांगते हैं, चूंकि वो महिला है या कोई लड़की है, तो उससे उसका मोबाइल नंबर या पैन नंबर मांगने पे वो अपना देना चाहती है, नहीं देना चाहती। तो ये हमारे सामने बहुत बड़ी समस्या आती है। और एक ज़माने में जब बीस हज़ार पे दस ग्राम का गोल्ड होता था, तब पचास हज़ार का मतलब होता था दो तोले सोना बीस ग्राम, तो कोई दिक्कत नहीं होती थी। लेकिन आज गोल्ड की वैल्यू दस ग्राम की पैंसठ हज़ार रुपये है और हम किसी भी महिला से या किसी लड़की से उसका मोबाइल नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर या उसकी आईडी मांगते हैं, घर का एड्रेस, तो उसको बहुत बड़ा ऐतराज़ होता है। और आप समझते हैं हमारा देश कृषि प्रधान देश है, यहाँ पे बहुत सी महिलाएं आती हैं जो अपने बारे में कुछ भी बोलना नहीं चाहती हैं, उनको केवल ज्वेलरी से मतलब होता है। तो ये हमारी बहुत बड़ी दिक्कत है। हम चाहते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो पैन कार्ड की लिमिट दो लाख रुपए है उसको पाँच लाख रुपए करे। और दूसरा जो पचास हज़ार का एक नया पीएमएलए वाला है, ये केवल जिनकी सेल पच्चीस पचास करोड़ से ऊपर है उनके ऊपर लागू होना चाहिए, ना कि एक करोड़ दो करोड़ तीन करोड़ का टर्नओवर वाले जो ज्वेलर्स हैं। अगर उनके ऊपर लागू होगा तो उनका जो ग्राहक है वो देहात के ग्राहक होते हैं, तो वहाँ पे पैन कार्ड की बहुत समस्या आती है और वो चाह के भी गलत रास्ते पे, यानी वो बिना बिल के माल बेचना पसंद करते हैं, इसीलिए वो बिल को प्रमोट नहीं करते। तो गवर्नमेंट को कोई ऐसी पॉलिसी नहीं लागू करनी चाहिए जिससे व्यापारी चोरी के रास्ते पे मतलब चाह के भी गलत रास्ते को अपनाए। तो मेरा ये निवेदन रहेगा सरकार से कि पैन कार्ड की लिमिट को पाँच लाख से ऊपर करें और जो पीएमएलए के नाम पे पचास हज़ार से ऊपर आईडी मांगी जा रही है उसको हटाया जाए, खास तौर पे पाँच दस करोड़ टर्नओवर के नीचे वाले ज्वेलर्स पे।
पीएमएलए आपने बोला, पीएमएलए का नोटिस है तो मुझे ईडी की याद आ गई, तो क्या ऐसा भी कुछ है कि उसको लेके क्या मतलब उस ओवरऑल नोटिस में क्या है?
देखिए, prevention of money laundering act के तहत सरकार ने कहा है कि अगर कोई भी एक व्यक्ति साल भर में 10 लाख रुपए से ऊपर की ज्वेलरी खरीदता है तो हमको एक एफआईयू मतलब फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन यूनिट नाम से एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है सरकारी, जहां पे हमको एक फाइल करना पड़ेगा कि एक ग्राहक मेरी दुकान से 10 लाख रुपए से ऊपर की ज्वेलरी ले गया है। तो अब यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ पे बहुत से ग्राहक ऐसे होते हैं जो साल में एक ही बार लेके जाते हैं, परंतु एक बार में वो दो तोले की चेन ले रहे हैं एक लाख बीस हज़ार की, पर वो महिला नहीं देना चाहती अपना कार्ड। तो ऐसे में हम व्यापार करें या ना करें, यानी सरकार की पॉलिसी ऐसी है कि हम अगर बेच रहे हैं कैश में तो हमें दिक्कत आगे आ सकती है और नहीं बेच रहे तो हमारा व्यापार दूभर हो रहा है।
जी। आ, हमारे साथ हैं, आपका शुभ नाम क्या है?
अमित।
अमित जी। तो अमित जी, एज सरकार जो है कि कॉरपोरेट्स को लेकर लेकर कई तरीके की सहूलियतें देती है, लेकिन जो हमारा छोटा व्यापारी है उसको लेकर के बहुत ज़्यादा कुछ योजनाएं जो हों सामने नहीं आती हैं, आती भी हैं तो उसको लेकर व्यापारी वर्ग, जो व्यापारी वर्ग है उसमें उतनी जागरूकता नहीं रहती है। कई जो व्यापारी संगठन है इसको लेकर कई तरीके की चीज़ें कहते हैं, करते हैं और अवेयरनेस फैलाते हैं, लेकिन आपको क्या लगता है कि कॉरपोरेट को जिस तरीके की सहूलियतें और राहत दी जाती है टैक्सेस से लेकर दूसरी चीज़ों में, जो छोटे ट्रेडर्स हैं उनको लेकर के बजट में कुछ आप उम्मीद रखते हैं कि इस बार कुछ हो सकता है?
जी। जी, बिल्कुल, जो टैक्स स्लैब्स हैं ना, वो बहुत सारे टैक्स स्लैब बना रखे हुए हैं। तो उनमें से व्यापारियों में जो छोटा व्यापारी है उसको तो पार्टनरशिप फर्म खोलेगा या प्रोप्राइटरशिप फर्म खोल के बैठेगा, तो उसको तो टैक्स स्लैब ज़्यादा देना पड़ता है। कंपनियां कम टैक्स स्लैब दे रही होती हैं और बेनिफिट्स भी ले रही होती हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं उनको। आज की डेट में क्रेडिट कार्ड स्वैप होते हैं, तो क्रेडिट कार्ड स्वैप होने के बाद में हम लोग चार्ज देते हैं उस पर दो ढाई परसेंट, और उसके अलावा जो कंपनियाँ हैं वो उसी पे ऑफ़र दे रही होती हैं।
हम्म।
तो कुल मिला के इस कैशबैक कैशबैक के ऑफ़र दे रही होती है, हमारे पास इस तरह की कोई सुविधा नहीं होती है।
हम्म। कैश कैशबैक के जो ऑफर आते हैं वो सब।
तो आखिरी में कंपटीशन जो है वो हो नहीं पाता प्रॉपर वे से, जो कंपटीशन होना चाहिए ना वो नहीं हो पाता। तो मैं तो चाहूँगा कि सबके लिए स्लैब एक होने चाहिए।
हम्म।
कंपनी में जो स्लैब चल रहा है डायरेक्ट टैक्सेस का, वो इसमें भी होना चाहिए, हम लोग व्यापारियों को भी मिलना चाहिए उसको भी, क्योंकि हम लोग भी आखिर में तो उन्हीं से ही कम्पीट कर रहे हैं।
जी।
तो अगर हम अलग अलग टैक्स स्लैब में चलेंगे तो कैसे कम्पीट कर पाएंगे हम?
जी।
एक मसला थोड़ा सा इन्फ्लेशन का भी बढ़ता है। लगातार जो सरकार रही तो आरोप लगे कि इन्फ्लेशन जो थी बहुत ज़्यादा हो गई थी, पेट्रोल डीजल समेत कई जो चीज़ें थी पेट्रोलियम पदार्थ उनके रेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए थे। उसका असर, क्योंकि पेट्रोलियम पदार्थों पे जो महंगाई होती है उसका असर सीधे तौर पे ट्रेड पे भी पड़ता है और हर जरूर घर की ज़रूरतों पे भी पड़ता है। तो उसको लेकर क्या आपको लगता है कि जो फ्यूल पे जो जो टैक्सेस हैं अभी मतलब स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से भी और सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो एक्साइज है उसको लेकर कमी करने की ज़रूरत है या नहीं?
उसको बिल्कुल कमी करने की ज़रूरत है, उसके बिना तो कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर हम लोगों का डेवलप ही नहीं हो सकता। जैसे आज की डेट में हर आदमी चाहता है कि उसकी होम डिलीवरी भी हो, उसकी भी कॉस्टिंग हमारी बढ़ती है। कंपनियां होम डिलीवरीज़ कर रही हैं, हम लोग होम डिलीवरीज़ करना भी चाहें तो हमारे लिए एक्चुअली जो है स्लैब्स बहुत कॉम्पिटिटिव हो जाता है कुल मिला के। तो मैं तो ज़रूर चाहूँगा कि फ्यूल कॉस्टस फ्यूल कॉस्ट जो है जो हर जगह पे एक इम्पैक्ट डालती है, उस हाँ उसका उसको जीएसटी पे ले लेना चाहिए एक्चुअली।
जी। जीएसटी पे लेने को लेकर के कंसेंसस की एक बात होती कि राज्य सरकारें जो हैं वो आ, क्योंकि उनकी उनकी भी मोटी कमाई होती है फ्यूल पे जो टैक्सेस होते हैं उसकी वजह से, वैट की वजह से, तो कोई आम सहमति नहीं बन पाती है। तो खामियाजा खामियाजा मोटे तौर पे जो उसका यूज़र है, उसको भोगता है, उसको उठाना पड़ता है।
यही तो बनाने की ज़रूरत है।
एक आपका शुभ नाम क्या है?
जी, दुर्गा प्रसाद केसरवानी।
दुर्गा प्रसाद जी, पर्सनल टैक्स की अगर बात करें तो पाँच लाख तक की लिमिट है कि टैक्स फ्री है, तो आपको क्या ये ज़रूरत लगती है कि इस लिमिट को और बढ़ाया जाना चाहिए टैक्स फ्री?
बिल्कुल बढ़ाना चाहिए, कम से कम सात लाख रुपए तक का टैक्स फ्री का होना चाहिए इसमें, क्योंकि जो जो भी छोटा दुकानदार है उसके लिए भी परेशानी है और आम जनता के हिसाब से भी ये दिक्कतें हैं कि आज पाँच लाख रुपए की अगर देखा जाए तो कोई भी वैल्यू नहीं है। अगर सात लाख रुपए तक की ये लिमिट आ जाए तो सभी व्यापारी और आम जनमानस के लिए भी वो सहूलियत प्रदान करेगी।
अच्छा, सरकार ने दो साल पहले ही दो एक नई न्यू टैक्स रिजीम भी शुरू की गई थी जिसमें कि अगर आप डायरेक्ट जो स्लैब है उसके थ्रू अगर टैक्स देना चाहें उसके थ्रू दे सकते हैं, न्यू टैक्स रिजीम के जरिए अगर देना चाहते हैं तो उसके जरिए दे सकते हैं। आपको लगता है कि ये सक्सेसफुल हुई है स्कीम?
नहीं नहीं, ये ये सरकार का केवल एक घुमाव फिराव था, इस पे किसी भी व्यक्तिगत को लाभ नहीं मिला है। ये केवल सक्सेसफुल उसके लिए होती है, इस पर एक तो उन्होंने बंदिश कर दी है। मान लीजिए कि एक बच्चा 20-22 साल का, उसकी जॉब लगती है और उसने पहला उसकी सैलरी आती है 7 लाख की, उस पर कोई टैक्स नहीं है, बहुत अच्छी स्कीम है। लेकिन आप भी ये बात समझते हैं कि जब उसकी शादी होगी वो अपने लिए एक फ्लैट बाय करेगा या कोई लड़की होगी अपने लिए प्रॉपर्टी खरीदेगी, तो जो रिलैक्सेशन दिया जाता है टैक्स में, एटीसी का बेनिफिट दिए जाते हैं कि ब्याज अगर अपने फ्लैट खरीदा तो उसकी ब्याज में छूट मिलेगी, तो वो गवर्नमेंट ने पूरी फिनिश कर दी है। तो यानी एक तरीके से कहा जाए तो बेवकूफ़ बनाने वाली बात है।
हमें चाहिए कि सात लाख रुपए तक एग्जेम्पशन भी हो और साथ में जो बेनिफिट्स मिलते थे, हम इसको बोलेंगे पुराने रिजाइम वाली ही पाँच लाख की स्कीम को सात लाख किया जाए, प्लस जो बेनिफिट्स हमें मिलते थे वो बाकायदा मिलने चाहिए। यानी जो नई स्कीम आई थी सात लाख वाली वो एक्सेप्ट हमें नहीं है, क्योंकि नया बच्चा भी अगर आए तो उसको आखिर में वो लाइफ फ्यूचर इतना लंबा उसका कि उसको प्रॉपर्टी लेनी है, जैसे वो लेने जाएगा उसके बेनिफिट्स खत्म हो जाएंगे तो सात लाख पानी है उसके लिए। यानी पुराने रिजाइम का हमें पसंद है, पुराने रिजाइम को गवर्नमेंट सात लाख रुपए आठ लाख रुपए करे तो ही फायदे की चीज़ है, वरना केवल दिखावटी तमाशा सरकार का है, रियलिटी में कुछ नहीं है।
मोहित जी, आप व्यापारी हैं, जीएसटी को लेकर के व्यापारियों की बड़ी शिकायतें रहती हैं कि बहुत ज़्यादा लिखा पढ़ी बढ़ गई है जब से जीएसटी आया है, तो आपको क्या लगता है क्या समस्याएं आ रही हैं और उसको निदान किस तरीके से हो सकता है? इसको लेकर कोई सुझाव या सरकार से कोई उम्मीद रखते हैं कि इस बार कुछ पूरा होने की उम्मीद है?
इस समय जो छोटा व्यापारी है या बड़ा व्यापारी है, वो दोनों ही जीएसटी से बहुत ही परेशान है। सत्रह अठारह अठारह उन्नीस सबको नोटिसें आ रही हैं। चाहे छोटा व्यापारी हो चाहे बड़ा व्यापारी हो, उसका चाहे टर्नओवर छोटा ही क्यों ना हो, लेकिन उसको जीएसटी के सामने बहुत ही दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। उसको मंथली रिटर्न भेजनी पड़ती है, टीडीएस की रिटर्न, फलाना धमाका, सीए या वकीलों, वो उनके सामने ये भी दिक्कत आ रही है कि जैसे मैंने किसी से माल परचेज़ किया, वो सामने वाली अपनी रिटर्न में शो नहीं कर रहा है, तो नोटिस उसकी मुझे आ रही है कि मैंने उसके टैक्स नहीं पे किया, जबकि उसके सामने वाले से उसको पूछना चाहिए कि उन्होंने अपनी रिटर्न नहीं दाखिल करी है। इसलिए सीए या वकील लोग हम लोगों से पूछते हैं कि सामने वाले ने अपने रिटर्न में शो नहीं किया है तो इसका टैक्स आपको पे करना पड़ेगा।
प्रोसेस बड़ा पेचीदा है एक तरीके से जीएसटी का, उसको सिंप्लीफाई करने की ज़रूरत है।
जी। जी, लिखा पढ़ी भी बहुत ज़्यादा है, बार बार चक्कर लगाओ, सीए के यहाँ जाओ, वकील के यहाँ जाओ, इसको जो कागजी कार्रवाई कम करनी चाहिए।
तो अब बार बार सीए के पास जाओ और वकील के पास जाओ तो उसमें खर्च भी व्यापारी का बढ़ता है, तो जीएसटी महंगा सौदा पड़ रहा है क्या?
जी, बहुत ही महंगा सौदा पड़ रहा है।
कितना महंगा?
अब सर इस, इसके लिए मंथली हम लोगों को पेमेंट भी करनी पड़ती है, क्योंकि जीएसटी की मंथली रिटर्न भी जा रही है।
मतलब परमानेंट आपको एक सीए से के संपर्क में रहना पड़ेगा, एक व्यापारी को, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा, उसको परमानेंट एक सीए के संपर्क में रहना पड़ेगा।
जी जी, बिल्कुल सही बात है।
आ, जो प्रोसेस है जीएसटी को फाइल करने का वो उतना आसान आपकी समझ से नहीं है, उसको सिंप्लीफाई करने की ज़रूरत
बिल्कुल भी नहीं, चाहे छोटा टर्नओवर भी हो, चाहे दस पंद्रह लाख रुपए का टर्नओवर भी, फिर भी उसको जीएसटी के सामने कई प्रकार की दिक्कतों का सामना करना ही पड़ रहा है।
है। जी, तो कुछ और भी व्यापारी हमारे साथ हैं। तो भाई साहब, आपका गुड नेम क्या है?
हिमांशु जायसवाल।
हिमांशु जी, छोटे ट्रेडर्स की क्या परेशानियां हैं और इस बजट को लेकर के आपको क्या लगता है कि किस तरीके से राहत दी जा सकती है सरकार, और क्या आपको उम्मीद लगती है, क्योंकि ये आखिरी बजट है और चुनावी बजट भी एक तरीके से हो सकता है, क्योंकि चुनावी बजट होगा तो उम्मीदें लोग ज़्यादा रखते हैं कि कुछ सौगात मिलेगी, तो क्या आपको लगता है कि इस बजट में कुछ सरकार छोटे ट्रेडर्स के लिहाज से कुछ करेगी?
बिल्कुल, मेरे को लगता है कि सरकार इस विषय में ध्यान दे रही है और इस विषय में उनको कुछ करना भी चाहिए, क्योंकि जिस प्रकार से हमारे ऊपर जो बाहर की कंपनियाँ इतनी हावी हो गई हैं और इतने प्रलोभन या वो सब दे करके कैशबैक जैसे कि भैया ने अभी बताया, दे करके हम लोगों को मतलब हाथ एकदम से बंध गए हैं, कुछ हम लोग कर नहीं सकते। तो सरकार को इस विषय में सोचना चाहिए कि छोटे ट्रेडर्स हैं मेन, जो जैसे पंकज भैया ने बताया कि रीढ़ की हड्डी है, बैकबोन है हम लोग, तो उस विषय में हम लोगों के लिए कुछ सोचना चाहिए जिससे हम लोगों का उत्साह बढ़े और आगे खुल करके व्यापार किया जा सके।
जी। तो अभी जैसे एक भाई साहब अभी जीएसटी को लेकर के समस्याएँ बता रहे थे कि बहुत सारी समस्याएँ आती हैं, टैक्स से रिलेटेड कई सारी दिक्कतें हैं, तो सिंप्लीफाई करने को लेकर अभी तक आपको लगता है कि सरकार ने कुछ कदम उठाए हैं और आगे किस तरीके के कदम उठाने उठाए जाने चाहिए, आपको क्या उम्मीद लगती है?
जीएसटी की जिस तरीके की परेशानियाँ हैं उस हिसाब से डिस्ट्रिक्ट लेवल पे सरकार को जीएसटी की कमेटियाँ बनानी चाहिए, उससे व्यापारियों को काफ़ी सहूलियत होगी। जैसा मोहित जी भी बता रहे थे कि बार बार सीए के पास जाओ, वकील के पास जाओ, व्यापारी व्यापार करे या केवल कागज़ों में झूलता रहे। तो सरकार को ये करना चाहिए कि इस प्रकार की सुविधाएँ व्यापारियों तक आएँ। हम लोगों को मोदी सरकार से बहुत उम्मीदें थी कि हम लोगों व्यापारियों को काफ़ी सहूलियत मिलेंगी। जीएसटी के विषय में भी यही आया था कि केवल एक कर प्रणाली रहेगी, लेकिन वो इस तरीके की आ गई है कि व्यापारी दिन भर उसी में झूल रहा है।
जी।
तो हम लोग यही उम्मीद रखते हैं कि सरकार इन सब विषयों पर ध्यान देते हुए हम व्यापारियों को सहूलियत प्रदान करेगी।
एक चूंकि ये छठी बार निर्मला सीतारमण जो Finance Minister हैं अपना बजट पेश करेंगी, तो एक क्विक मैं छोटा सा एक सर्वे या करना चाहूँगा कि बतौर वित्त मंत्री जो व्यापारी वर्ग है उनके कार्यकाल को के, कितना किस तरीके से देखता, कितने नंबर दस में देगा?
देखिए, अगर देखा जाए तो जो टैक्स रिफॉर्म है वो तो बहुत अच्छे तरीके से मोदी गवर्नमेंट ने किया है। जो पुराने रूल्स थे, बहुत कानूनों में चेंजेस आए। अगर जीएसटी की बात भी करें तो लगभग एक हज़ार से ऊपर अमेंडमेंट उसमें हुए हैं। वो व्यापारियों के द्वारा बताई गई प्रॉब्लम्स को लेकर ही हुए हैं लगातार, और अभी भी अमेंडमेंट चल रहे हैं। लेकिन अब व्यापारी गवर्नमेंट जीएसटी तो हम लोग भूल चुके हैं, जो प्रॉब्लम आ रही है उसके हैबिचुअल हो गए हैं। लेकिन अब ये पिछले दो तीन सालों टीडीएस आ गया, टीसीएस आ गया, पीएमएलए आ गया, इतने सारे बर्डन आ चुके हैं, तो ऐसा फील हो रहा है कि सरकार बिल्कुल व्यापारियों पर नकेल कसने की, यानी हमें नकेल कोई कर चोरी का डर नहीं है, लेकिन एक एक पॉइंट पे अगर हम गलती करेंगे तो उसका पाँच हज़ार जुर्माना, उसका दस हज़ार, तो किसी व्यापारी की इनकम ही हो सकता है पचास हज़ार महीना हो, और उसको गलती, उसको इतना नॉलेज नहीं है, वो गलती कर रहा है तो फाइन कहाँ भरेगा, और उसको एक बार टैक्स लग गया कोई भी कर या जुर्माना, तो वो व्यापारी अपनी दुकान बंद करने, डर के मारे व्यापार बंद करने की सोचता है कि सरकारी झमेलों में कौन पड़ेगा। तो मेरा एक मानना है और हम लोगों ने सुझाव भी सरकार को दिया है, आने वाले चार पाँच साल में हमें ऐसा फील होता है कि हमारे देश में ये जीएसटी और इनकम टैक्स इस सबसे हमें निजात मिल जानी चाहिए और सरकार बैंकिंग ट्रांजैक्शन टैक्स को लाने का विचार कर रही है, ऐसा हम लोग को अंदर खाने में पता लगा है। जिस दिन अगर ये बीटीटी बैंकिंग ट्रांजैक्शन टैक्स लागू हो जाएगा, उस दिन इस देश का व्यापारी एकदम खुश हो जाएगा, क्योंकि उसे कुछ नहीं करना। हमारे करंट अकाउंट में जितना टर्नओवर होगा साल का, सपोज 10 करोड़ का बिजनेस अगर हमने किया, साल भर में टर्नओवर पैसा आया, तो 10 करोड़ पे जो भी सरकार की लायबिलिटी टैक्स बनेगा 6% 7% हम एक बार में दे देंगे और that's all. कोई रिटर्न नहीं, कोई टीडीएस नहीं, कोई टीसीएस नहीं। यानी हमें व्यापार के लिए समय चाहिए, अपने परिवार के लिए समय चाहिए, इन सरकारी झमेलों के लिए समय नहीं चाहिए। हमारा समय बर्बाद हो रहा है क्योंकि हर आदमी की आजकल टाइम की वैल्यू है और टाइम हमारा सरकार की पॉलिसी पर लगातार किल हो रहा है और ये दिक्कतें मोदी गवर्नमेंट में कुछ ज़्यादा बढ़ी हैं। लेकिन इसका कारण भी कहीं ना कहीं हजार में दो चार व्यापारी ऐसे होते हैं जो इतनी बड़े घोटाले कर देते हैं कर चोरी के, जिसकी वजह से सरकार उन हजार में नौ दस घोटालों की वजह से 990 व्यापारियों पर कड़ाई कर देती है। पर सरकार अपनी जगह सही सोचती है, पर 990 व्यापारी जबरदस्ती उस कुपोग का मतलब शिकार हो जाते हैं, जो 10 लोगों ने गलत काम किया उसका 990 जुर्माना भरते हैं।
व्यापारियों के प्रति सख्त है मोदी सरकार।
आ, बिल्कुल आप ये कह सकते हैं कि सरकार व्यापारियों को शक की निगाह से देखती है और 10 की वजह से वो 990 को भी चोर की दृष्टि से देखती है, जो कि सरकार का एक गलत कदम कहा जाएगा।
अच्छा, वित्त मंत्री के तौर पे आप अब तक के कार्यकाल को निर्मला सीतारमण जी के कितने नंबर देंगे दस में से?
देखिए, टैक्स रिफॉर्म के हिसाब से अगर करें तो हम 10 में 8 नंबर देंगे, यानी उनकी पॉलिसी सही है, टैक्सेशन को लेकर कोई दिक्कत नहीं है। जीएसटी के रिटर्न भरने में हमें टाइम लगता है, लेकिन जो जीएसटी का हमें फायदा मिल रहा है, जैसे हम लोग बात करें, हम लोग कानपुर के व्यापारी हैं, पहले हम उत्तर प्रदेश के अंदर बंधे हुए थे, हमें जो परचेजिंग करनी थी वो राज्य के अंदर करनी थी। आज हम दिल्ली, बॉम्बे, बेंगलोर, चेन्नई, पूरे देश में कहीं से माल मंगा लें, हमें जीएसटी का लाभ तो अत्यंत बहुत ज़्यादा हुआ है। यानी अगर मेजर इफेक्ट मानेंगे तो हमको लाभ हुआ है जीएसटी से, लेकिन जो रिटर्न भेजने वाला टाइम है, ये सब थोड़ी सी प्रॉब्लम, बस यानी दाखिल करना, ये गलतियां होने में जुर्माना, ये दिक्कत करता है।
वो वो बड़ी परेशानी है।
जो जीएसटी है वो तो व्यापारियों के लिए सोने पे सुहागे वाला कदम है, यानी अब हम पूरे देश में कहीं से माल मंगा लेते हैं तो हमें कोई तकलीफ नहीं आती।
तो आपके हिसाब से आठ नंबर निर्मला सीतारमण जी को उनके अब तक के जो बजट है उनको लेकर है। आप कितने नंबर देंगे?
नंबर की बात तो बाद में है, नंबर तो दो तरह से होते हैं, दो तरह से होता है, एक कानून बनाया जाता है और एक कानून को इम्प्लीमेंट किया जाता है।
एक एक एग्जैक्ट वो हो जाएगा उसमें।
जब कानून बनाया निर्मला सीतारमण जी ने और उसको इम्प्लीमेंट करने के नीचे रेवेन्यू डिपार्टमेंट को दे दिया, तो वो कानून जो इम्प्लीमेंट हो रहा है उससे व्यापारियों को ज़्यादा परेशानी आ रही है। यानी ऑफिसर्स वर्क यानी नौकरशाही जो है वो व्यापारी के ऊपर बहुत बुरी तरह से हावी है और वो किसी भी हालत में व्यापारी को चैन से नहीं रहने दे रही है। तो अब किस दृष्टि से आप देखना चाहते हैं कि हम उनको कितने नंबर दे दें? इस दृष्टि से कि नौकरशाही हावी है तो हम परेशान हैं, तो एको नंबर नहीं बनते हैं।
बतौर व्यापारी, बतौर बतौर व्यापारी।
मैं बता रहा हूँ, एको नंबर नहीं बनते हैं। और अगर कानून बनाने के लिए कहे तो कानून के हिसाब से दस में से दस नंबर मिलने चाहिए।
हम्म।
तो कानून तो सही है, लेकिन जो उसको इम्प्लीमेंट करने का तरीका है वो हम लोगों की समझ के बाहर है, वो हम लोगों को परेशानी में डाल रहा है।
ठीक ठीक। आ, आप कितने नंबर देंगे?
Seven point five.
Seven point five to be precise. Point five किस लिए?
सर इसी क्योंकि सर जो हमें दिक्कत
मतलब ये नंबर, ये पॉइंट फाइव बढ़ाया गया है कि घटाया गया है?
घटाया गया है,
घटाया गया है, किस लिए?
जो हमें दिक्कतें आ रही हैं उसके लिए।
ओके। आ, आप कितने नंबर देंगे?
दस में आठ।
दस में से आठ। और आप?
नंबरों की आवश्यकता लगती नहीं है, जब तक व्यापारी सुकून में नहीं आएगा वो क्या नंबर देगा। तो जो हम लोगों की प्राथमिकताएं हैं, जो हम लोग सरकार तक अपनी बात पहुंचा रहे हैं,
मतलब सरकार के कामकाज का जब असेसमेंट करते हैं तो बतौर व्यापारी, क्योंकि फाइनेंस का क्षेत्र है तो Finance Minister से ज़्यादा वा, वास्ता पड़ता है, तो इस वजह से हम उनके जो कामकाज अब तक रहा है पाँच साल का, तो उसको लेकर आपका जो एक असेसमेंट है तो क्या है, कितने नंबर देना चाहिए?
मेरे हिसाब से सेवन नंबर तक ही ठीक है।
सेवन।
हाँ जी।
और आप कितने नंबर देंगे?
सेवन ही दूंगा। इस इसलिए दूंगा क्योंकि एक्चुअली जो अभी की पॉलिसीज़ हैं वो बड़े कॉर्पोरेट्स के लिए तो बढ़िया है, छोटा व्यापारी उसको ईज़ ऑफ बिजनेस चाहिए।
आप भी सेवन।
ईज़ ऑफ बिजनेस कहीं नहीं मिलता। एक्चुअली एक ही इनवाइस के अंदर में हम इनकम टैक्स का पार्ट भी रख रहे हैं, टीडीएस भी रख रहे हैं, उसमें टीसीएस भी रख रहे हैं, उसमें उसके साथ में हम जीएसटी का भी पार्ट कर रहे हैं।
हम्म।
तो इतना सारे डिपार्टमेंट एक एक इनवाइस में अगर मैं बना रहा हूँ सारा, तो उसमें सब कुछ घुसेड़ दिया गया, एकदम सब कुछ आ गया उसमें।
हम्म।
तो हमारे लिए उसके लिए पेपर वर्क इतना ज़्यादा हो जाता है, छोटा व्यापारी इतना कैपेबल नहीं है कि पूरा एक बैक ऑफिस बना के रखे उसके लिए। और जबकि आज के जो सिस्टम है उसके लिए एक बैक ऑफिस चाहिए होता है।
जी।
तो वो बैक ऑफिस की ज़रूरत ना पड़े, ईज़ ऑफ बिजनेस रहे, छोटा व्यापारी भी काम कर पाए, ऐसा कुछ सिस्टम होना चाहिए। बाकी टैक्सेशन से कोई दिक्कत नहीं है, टैक्सेशन सही है, जीएसटी का इम्प्लीमेंटेशन भी ठीक है। बट अब सबसे बड़ी बात जैसे भैया ने भी बताई कि अगर मान लीजिए कि पीछे का कोई एक व्यापारी है, उसने आज मैंने मान लीजिए कि 25 लोगों से परचेज़ कर रखी है, 25 में से 4 लोगों ने अपने रिटर्न समय पे जमा नहीं करे, तो जब उन्होंने 4 लोगों ने जमा नहीं करे, उनकी जो लाइबिलिटीज़ हैं टैक्स की वो भी हमें देनी पड़ रही है, ये गलत है।
हम्म।
तो इस तरीके की जब जो प्रॉब्लम्स आती हैं तो उससे अपना भी एक हरेसमेंट होता है, तो वो हरेसमेंट नहीं होना चाहिए।
ठीक।
बाकी सब कुछ ठीक है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक। तो हम लोगों ने आज कानपुर में बात व्यापारियों से की और बजट को लेकर के, क्योंकि आखिरी बजट है तो उनकी उम्मीदें भी ज़्यादा हैं, तो उसको लेकर उनकी राय जानी, उनकी प्रतिक्रिया जानी और मोटे तौर पर एक नंबर भी जो यहाँ पे ट्रेडर्स थे, व्यापारी हैं, उन्होंने हमें बताए हैं जो वित्त मंत्री के अब तक के कामकाज को लेकर उन्होंने दिए हैं। सात से आठ नंबर का एक दस में से नंबर दिए गए हैं, तो एक लिहाज से ये अच्छे ही माने जाएंगे। अब बजट में क्या आता है ये देखने वाली बात होगी।
एक तारीख से एक तारीख को जब नया सेशन शुरू होगा, आखिरी सेशन इस लोकसभा के कार्यकाल का शुरू होगा, तो इसमें सारी चीज़ें बजट पेश होगा तो उसमें सामने आ जाएंगी। तो मंच के लिए कानपुर से मैं अंकित शुक्ला, कैमरा पर्सन आदित्य के साथ।